हेलो प्रेंट स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल देविंद अकैडमी में तो दोस्तो आज हम आपको साधारण व्याज के कुछ सूत्र बताएंगे जो कि आपको मेद सब्जेक्ट में आने वाली सवालों को हल करने में मदद करेंगे तो दोस्तो हमारा पहला सूत्र है साधारण व्याज बरावर होता है मिस्रधन माइनस मुल्यधन और इसके बाद है साधारण व्याज बरावर मुल्धन गुड़त दर गुड़त समय बटे सो तो फ्रेंट ये दोनों आपको लग रहे हैं कि एक से मतलब एक से सूत्र हैं तो य आपका confusion है जो कि मैं अभी दूर किये देता हूँ तो दोस्तों पहला जो सुत्र है साधरन व्याज अगर आपको उसमें मिस्सरधन या मूलधन दिया हो तो अपन ये वाला सुत्र लगाएंगे पहले वाला और अगर आपको मूलधन दर और समय दिया हो तो अपन ये वाला सुत्र लगाएंगे अगला है मूलधन बराबर होता है इसके बाद अगर अगर अपन को दर निकालना हो तो दर बराबर लगेंगे साधरन ब्याज गृत सो बटे मूलधन गृत समय इसके बाद है अगर आमको समय निकाल ला हो तो समय बराबर होता है साधरण ब्याज गुड़त सौ बटे मूनधन गुड़त दर तो दोस्तो यह हमारे स्टेक्चर थे जो की मैथमेटिक सब्जेक्ट में देखने को मिलते हैं तो दोस्तो अपने याद कर लें ताकि आपको साधरण ब्याज के कोई भी सवाल हल करने में परिशान ही ना हो तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम जो भी हमारे चैनल पर वीडियो अपलोड करें तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे धन्यबाद दोस्तो